Hello Kisan भाइयों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? कैसी है मेरी Smart Fish Forming की यूट्यूब फैमिली? I hope, मैं आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे से ग्रोथ करते होंगे। Smart Fish Forming के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं मत्स्य पालक, आपका दोस्त, आपका भाई आशीष यादव। किसान भाइयों, बहुत सारे हमारे फार्मर्स, हमारे सपोर्टर्स, हमारे सब्सक्राइबर्स का ये हमसे रिक्वेस्ट रहा कि आप रूपचंद्रा के कल्चर के ऊपर एक वीडियो लेकर के आइए। तो किसान भाइयों, वीडियो लाने में थोड़ा सा लेट हो गया, उसके लिए मैं आपसे क्षमा चाहता हूं। पर आज मैं आप सबके सामने रूपचंद्रा के कल्चर के ऊपर वीडियो लेकर के आया हूं। तो किसान भाइयों, बने रहिए वीडियो के अंत तक, हम आपको डिटेल से रूपचंद्रा के बारे में पूरी जानकारी देंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे चैनल पे आपको मछली पालन से संबंधित सारी जानकारियाँ उपलब्ध होगी। तो किसान भाइयों, बने रहिए वीडियो के अंत तक। तो किसान भाइयों, आइए रूपचंदा का हम नॉर्मल सा एक छोटा सा इंट्रोडक्शन जान लेते हैं। रूपचंदा एक ब्राज़ीलियन मूल की मछली है जो अमेजॉन में पाई जाती है। रूपचंदा को हम कई नामों से जानते हैं, Chinese pomfret, red bellied piranha, Indian red bellied piranha, ball ball cutter, तो बहुत सारे नामों से हम रूपचंदा को पुकारते हैं। जो कि रूपचंद्रा का जो दांत होता है, जो टीथ होता है, वो बहुत ही हार्ड होता है। रूपचंद्रा के रूपचंदा के जबड़े बहुत मजबूत होते हैं, ये हार्ड से हार्ड भोजन को तोड़ करके खा सकती है। तो इसीलिए जब भी हमें रूपचंद्रा का कल्चर करना चाहिए तो मोनोकल्चर करना चाहिए, ठीक है। मोनोकल्चर का मतलब होता है केवल रूपचंद्रा का पालन करना चाहिए, उसके साथ दूसरी मछलियों को नहीं डालना चाहिए। पॉलीकल्चर हमें नहीं करना चाहिए। तो पॉलीकल्चर करने से हमें क्या नुकसान हो सकते हैं, जैसे कि रूपचंदा भूखी है, आप उसको अचानक फीडिंग करा रहे हैं तो क्या हो सकता है, भूखी रहने के कारण ये दूसरी मछलियों पे अटैक कर सकती है, उनके कुछ पार्ट को नुकसान पहुंचा सकती है, कुछ पार्ट को उनको काट सकती है, काट के कुछ पार्ट को उनको खा सकती है। तो इसीलिए हमें जब भी रूप रूपचंदा का कल्चर करना चाहिए तो मोनोकल्चर करना चाहिए, ना कि पॉलीकल्चर करना चाहिए। तो किसान भाइयों, आइए आपको रूपचंद्रा के अब कल्चर के बारे में बात करते हैं कि हमें कल्चर कैसे करना चाहिए, कल्चर किसे करना चाहिए, कौन सा भोजन खिल, खिलाना चाहिए इसे, रूपचंदा का एफसीआर कितना आता है, कितना हमें कितने एरिए में कितना बच्चा स्टॉक करना चाहिए। तो इन सारे बातों पे आइए डिटेल से चर्चा करते हैं। तो पहला क्वेश्चन ये है, रूपचंद्रा किसे करना चाहिए?
देखिए, रूपचंद्रा उसे करना चाहिए जिसका, जिसे उस, जिसे उसके एरिए में उसका अच्छा मार्केट प्राइस मिले। पहले अच्छे से अपने एरिए, जो हम मैं हर वीडियो में बताता हूँ, पहले अपने एरिए के मार्केट को सर्च करिए, मार्केटिंग करके देखिए कि मेरे यहाँ रूपचंद्रा का मार्केट कितना है, कितना लोग मांग करते हैं, रूपचंदा को लोग कितना पसंद करते हैं, कितना खाते हैं। अगर पसंद करने वाले आपके एरिए में ज़्यादा हैं, रूपचंदा का सेलिंग ज़्यादा आपके एरिए में, तब आप रूपचंदा का पालन करिए। रूपचंदा के लिए दूसरा क्वेश्चन रहा, रूपचंदा के लिए तालाब को कैसे प्रिपेयर करें। देखिए, रूपचंदा के लिए तालाब आप जैसे जैसे अन्य मछलियों के लिए, जैसे फंगासियस फंगासियस कार्प आईएमसी के लिए जैसे तालाब को अपने प्रिपेयर करते हैं, उसी हिसाब से आप रूपचंदा के <coughs> रूपचंदा के कल्चर के लिए अपने तालाब को प्रिपेयर करें। तीसरा क्वेश्चन ये रहा, रूपचंद्रा का रूपचंदा पालन करने के लिए हमें कितना बड़ा तालाब होना चाहिए। देखिए, रूपचंदा पालन के लिए मेरे हिसाब से आधे एकड़ का तालाब बहुत बेस्ट तालाब होगा, आधे एकड़ से लेकर के एक एकड़ का तालाब। लेकिन अगर आपका तालाब वो एक एकड़ से कम भी है तो भी आप रूपचंदा का पालन कर सकते हैं, क्योंकि रूपचंदा एक हाई डेंसिटी में पाले जाने वाली मछली है। अगर आपका तालाब वन एकड़ से ऊपर है तब भी आप रूपचंदा का पालन कर सकते हैं। ये रहा तीसरा क्वेश्चन। अब चौथा क्वेश्चन ये रहा कि कितने एरिए में हम कितना बच्चा स्टॉक करें रूपचंदा का। तो देखिए, आप रूपचंद्रा का एक एकड़ में मिनिमम सात हज़ार से लेकर के मैक्सिमम दस हज़ार बच्चा स्टॉक कर सकते हैं वन एकड़ में। सात साढ़े सात हज़ार से लेकर के दस हज़ार दस हज़ार से ऊपर नहीं होना चाहिए, दस हज़ार के आसपास या नीचे ही रहना चाहिए, ठीक है। ये चौथा क्वेश्चन रहा। अब पांचवा क्वेश्चन ये है कि रूपचंद्रा क्या खाती है, कौन सा फीड खिलाएं और कैसे खिलाएं। देखिए, रूपचंदा को आप हमेशा फ्लोटिंग फीड खिलाएं, क्योंकि ये फ्लोटिंग फीड ज़्यादा खाती है, तो आप रूपचंदा को हमेशा फ्लोटिंग फीड खिलाएं। और अब अब बात आती है कैसे खिलाएं। देखिए, जैसे आप अन्य मछलियों को कार फंगासियस मछलियों को आप फीड खिलाते हैं वैसे खिलाएं। जब आपकी रूपचंदा छोटे है, फिंगरलिंग साइज की है, बहुत छोटी है, दो इंची तीन इंच साइज की है, तो आप इसे हाई प्रोटीन दें। 40 परसेंट प्रोटीन से स्टार्ट करके आप धीरे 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 अट्ठाईस चार तक इसको ला सकते हैं। और जब आपकी मछली फिंगरलिंग साइज है तो आप उतना ही भोजन खिलाएं, लेकिन उसको तीन तीन भागों में डिवाइड करें या तीन तीन टाइम खिलाएं, जैसे एक सुबह, एक दोपहर, एक शाम को। तो जैसे मान लीजिए आपको आपको पाँच किलो दाना छः किलो फीड खिलाना है पर डे, तो दो किलो सुबह खिला दें, दो किलो दोपहर में और दो किलो शाम को। तो किसान भाइयों, छठवां क्वेश्चन है रूपचंद्रा का प्रोडक्शन कितना होता है। तो रूपचंद्रा का प्रोडक्शन आपको सात <coughs> सात टन से लेकर के मैक्सिमम आठ नौ दस टन तक होता है। <coughs> अब सातवां क्वेश्चन है कि रूपचंदा का एफ सी आर कितना आता है। तो रूपचंदा का एफ सी आर मुझे लगता है सारी मछलियों का जितना पालन करते pangasius, carp, I M C, tilapia, Rupchanda, तो ये सभी मछलियों का <clears throat> एफसीआर मुझे लगता है वन पॉइंट अराउंड फिगर ले लीजिए वन पॉइंट फाइव के आसपास आता है। तो रूपचंदा का भी F C R one point four से लेकर के वन पॉइंट फाइव के बीच में आता है। अब इसको वन पॉइंट फाइव मान के चलिए। अब बात आती है रूपचंदा को अगर कोई रोग लगे तो उसका इलाज कैसे करें। देखिए, अगर रूपचंदा को कोई रोग लगे, जैसे हम अन्य मछलियों का इलाज करते हैं वैसे करें, एक दिन पहले फीडिंग कराना बंद कर दें, उसके बाद मछली का रोग का इलाज करें। और किसान भाई, अब एक क्वेश्चन आता है कि रूपचंद्रा का कल्चर कितने मंथ का होता है? तो अराउंड फिगर रूपचंदा का कल्चर 9 से 10 महीने का होता है। ये फ्लक्चुएट हो सकता है, ये नीचे ऊपर हो सकता है, क्योंकि ये डिपेंड करता है वाटर क्वालिटी को कितना मेंटेन रखते हैं, फीडिंग कैसे कराते हैं, आप अपने तालाब में कितना बच्चा स्टॉक किए, हाई डेंसिटी किए हैं या लो डेंसिटी किए हैं, तो इन सब बातों पे डिपेंड करता है, ये ऊपर नीचे हो सकता है। वैसे अराउंड फिगर 9 से 10 मंथ का रूपचंदा का कल्चर होता है। तो किसान भाइयों, आशा करते हैं ये वीडियो देख करके आपको रूपचंदा के कल्चर के ऊपर जानकारी प्राप्त हुई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे कि मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियो आपके मोबाइल में सबसे पहले पहुंचे। और हाँ, अगर आप मछली पालन से संबंधित कोई जानकारी आप हमसे कॉल करके प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारा मोबाइल नंबर आपको डिस्प्ले पे भी मिल जाएगा। हम आपको बता भी देते हैं, हमारा मोबाइल नंबर है six three eight six zero eight two seven zero four, तिरसठ छियासी जीरो बयासी सात सौ चार। तो किसान भाइयों, अभी के लिए आपसे विदा लेते हैं। कल एक नए वीडियो, नए जानकारी, नए उत्साह के साथ आपके सामने फिर हाजिर होंगे। तो अभी के लिए नमस्कार, धन्यवाद।